नमस्कार, कक्षा दस एक्सरसाइज थ्री पॉइंट टू का क्वेश्चन नंबर थ्री हम कर रहे हैं। इसमें हम देखेंगे कि ये जो दो समीकरणें हमें दी हुई हैं इनका रैखिक युग्म संगत है या असंगत। इसे पता करने के लिए हम सबसे पहले ये अनुपात निकालेंगे ए वन बटा ए टू, बी वन बटा बी टू और सी वन बटा सी टू। आइए देखते हैं। सबसे पहले ए वन है जो x के साथ लिखा है चार बटा तीन, तो ये ए वन है, और ए टू है दो, तो दो भी इसके साथ नीचे आ जाएगा। बी वन है दो बटा बी टू है तीन, सी वन है आठ बटा सी टू है बारह। आइए इसे काट के देखते हैं इनमें से क्या कट सकता है क्या नहीं कट सकता है। देखिए सबसे पहले दो से चार कटेगा दो के पहाड़े में, तो हमारे पास ऊपर बच गया दो और नीचे बच गया तीन। आगे बी वन बटा बी टू है दो बटा तीन, ये आपस में कट नहीं सकता तो ये दो बटा तीन ही है। सी वन बटा सी टू है आठ बटा बारह, क्या ये किसी एक पहाड़े में जाएगा? हाँ जी, चार के पहाड़े में चला जाएगा। चार दूनी आठ, चार तीन बारह, तो ये आया दो बटा तीन। तो इससे हमें ये ज्ञात हुआ, कई बच्चे ना यहाँ पे बटा देख के ही डर जाते हैं कि ये हमेशा नहीं होगा। देखो कितना आसान सवाल है। तो ए वन बटा ए टू है दो बटा तीन, बी वन बटा बी टू है दो बटा तीन, सी वन बटा सी टू भी है दो बटा तीन। तो इसका मतलब ए वन बटा ए टू बराबर आया है बी वन बटा बी टू के, और ये बराबर आया है सी वन बटा सी टू के। यदि ऐसा है तो हम अपना टेबल फिर से बच्चों देख लेते हैं, और इसमें क्लियरली ए वन बटा ए टू बराबर है बी वन बटा बी टू बराबर है सी वन बटा सी टू। इसका मतलब रेखाएं कैसी है? संपाती। और यदि संपाती रेखाएं हैं इसका मतलब उनके अपरिमित रूप से अनेक हल हैं, ठीक है। और यदि अपरिमित रूप से अनेक हल हैं तो हल हैं इसलिए कैसे कैसा रैखिक युग्म होगा? संगत। हल नहीं होता तो असंगत, है ना बच्चों। तो अपरिमित रूप से अनेक हल हैं इसलिए संगत रैखिक युग्म होगा संगत। उसके लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले इसके साथ ब्रैकेट में लिख देंगे अपरिमित रूप से अनेक हल, ठीक है जी। और अपरिमित रूप से अनेक हल हैं, अतः दी गई समीकरणों के रैखिक युग्म संगत हैं। ठीक है बच्चों, आशा करता हूँ ये प्रश्न आपको समझ आया होगा। यदि आपको ये अच्छे से समझ आया तो हमारे वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।